ड्राइफ रूट्स को दूद में भिंगो कर खाना सही रहेगा या फिर पानी में? जो लोग अपनी सेहत का बहुत साथा खयाल रखते हैं, उनके दिमाग में अकसर ये सवाल उठता ही है कि मैं ड्राइफ रूट्स को पानी में भिंगो कर खाऊं या फिर दूद में? तो आज इस वीडियो में जानेंगे कि पानी में भिंगोना सही रहेगा या फिर दूद में? क्योंकि जब ये सवाल उठता है तो हमें बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिसको हमें ध्यान में रखना पड़ता है बात करें उन फैक्टर्स की तो उनमें nutrition है और dietary preferences है, taste भी है क्योंकि सबका अलग-अलग taste है, अलग-अलग dietary preferences है तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि अगर आप पानी में dry fruits भिंगो कर खाते हैं तो उसे क्या लाग है? तो जो लोग lactose intolerance है, जो दूद को पचा नहीं सकते हैं या जिनके लिए दूद नहीं है, वो लोग पानी में dry fruits भिंगो कर खाते हैं और पानी में जब भिंगोते हैं तो वैसे ही dry fruits जो है hydrate हो जाते हैं फूल जाते हैं तो जो आपकी body में जो पानी की कमी है उसकी भी पूफती हो जाती है यानि जो लोग दिन भर में बहुत कम पानी पीते हैं, जादा पानी नहीं बीपाते हैं, तो वो लोग ड्राइफ रूट्स को पानी में भीगो कर खा सकते हैं एक और चीज ये एड होती है कि वो लोग जो जादा कैलोरी नहीं चाहते हैं, वो लोग पानी में डाल कर पानी में भीगो कर खा सकते हैं, वहीं हम बात करें कि अगर आप दूद में भीगो कर खाते हैं, तो इससे क्या वाइदा है, दूद में भीगो कर खाने से कि दूद में झाल झाल